दोस्तों जय हिंद, नमस्कार। मैं हूं Nilesh Singh और आज बात होगी साइंस और टेक्नोलॉजी की अद्भुत दुनिया के बारे में एक नाम की जिसका नाम है रोबोट, यानी random optical binary oscillating technology. ये रोबोट का पूरा नाम होता है और 1928 में सबसे पहली बार जापानी रोबोट गाकू तेंसोरू को दुनिया के सामने प्रस्तुत किया गया। और इसी के बाद जैसा कि आप तस्वीर में देख पा रहे हैं, ये एक ऐसा रोबोट है जिसके चार पैर हैं। इसका नाम है BIG DOG और इसको विकसित किया गया 2012 में और इसको भेजा गया एक सैन्य अभियान के लिए। ये एक चार पैरों वाला सैन्य अभियान रोबोट चीता है जो आज की दुनिया में सबसे तेज भाग सकता है, चल सकता है। और इसने उन्नीस सौ नवासी में यानी कि 1989 में एमआईटी के द्वारा बनाए हुए दो पैरों वाले एक रोबोट के सबसे तेज चलने के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है। तो आगे से आपको याद रखना है कि आज दुनिया में सबसे तेज चलने वाला जो रोबोट है उसका नाम है BIG DOG और ये सैन्य रोबोट चीता के नाम से प्रसिद्ध है। 2012 में पहली बार ये दुनिया के सामने आता है, चार पैर हैं और सबसे तेज भागता है ये रोबोट। तो कल होगी मुलाकात किसी और ऐसी ही जानकारी के साथ। कमेंट कीजिएगा और बताइएगा ये जानकारी आपको कैसी लगी। जय हिंद।